नमस्कार, हम हैं भास्कर मिश्र। आपने देखना शुरू कर दिया है खबरों की दीवार CGWALL. CGWALL के खास पेशकश टिकटवाल में आप सभी लोगों का स्वागत है। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि विधानसभा चुनाव नवंबर में होने वाला है और इसी के साथ ही हर पार्टियों से विधानसभा टिकट के दावेदारों का चेहरा धीरे धीरे सामने आने लगा है। आज हम शहर के एक प्रतिष्ठित नेता और अच्छे खासे चर्चित ऐसे शख्सियत से बात करने वाले हैं जिनका दावा पिछले कई पंचवर्षीय कार्यकाल से देखने को मिलता है। इस बार उनका दावा है कि हर हालत में पार्टी टिकट जरूर देगी। आइए हम बात करते हैं Trilok Shriwas से। श्रीवास जी, आपका CGWALL में स्वागत है।
जी।
आप किस पार्टी से और किस विधानसभा सीट से टिकट का दावा कर रहे हैं?
जी, मैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और विधानसभा Beltara क्रमांक 31 से ये पांचवी बार है मैं दावेदारी पेश कर रहा हूँ।
कब से सक्रिय है पार्टी में आप और आपकी सक्रियता कैसी है?
अब सक्रियता तो आज 30 वर्षों से मेरी सक्रियता है। चूँकि मेरे पिताजी भी कांग्रेस में थे, अभी मेरे पिताजी हैं, बीस सूत्री समिति के सदस्य सहित कांग्रेस के विभिन्न पदों पर वो रहे हैं, तो मैं जन्म से ही कांग्रेसी हूँ और कांग्रेसी विचारधारा के साथ साथ पार्टी में सक्रिय हूँ। विगत 30 वर्षों से मैं पार्टी के संगठन में काम कर रहा हूँ। सन अंठानवे के बाद टिकट की तैयारी ये पच्चीसवां वर्ष है और 2003, 2008, 2013 और 2018 में मैं प्रबल दावेदार था। और चूँकि कांग्रेसी परिवार से हूँ तो वर्षों से लगा हुआ हूँ और कांग्रेस के संगठन में अनेक जिम्मेदारियाँ भी हैं। अभी मैं कांग्रेस के all India Congress committee OBC department में मैं राष्ट्रीय कोऑर्डिनेटर महासचिव भी रहा हूँ, झारखंड बिहार का प्रभारी हूँ, पीसीसी डेलीगेट्स हूँ। कांग्रेस के अनेक पदों पर रहकर जिम्मेदारियों को मैंने निर्वहन किया है। अभी जो संपन्न गुजरात के चुनाव थे, बिहार विधानसभा चुनाव, उत्तर प्रदेश चुनाव, झारखंड, हिमाचल, सभी जगह पार्टी ने मुझे प्रभारी बनाकर भेजा था। अभी संगठन के चुनाव में मैं अरुणाचल प्रदेश के पीआरओ भी था। सभी जगह जहां पार्टी जिम्मेदारी देती है मैं अपना दायित्व का निर्वहन करते रहता हूं।
जैसा कि आपने श्रीवास जी बताया कि ये आपकी संगठन की सक्रियता है, फील्ड में आपकी किस प्रकार की सक्रियता है कि जिसके आधार पर लगे कि Trilok Shriwas दावा कर रहे हैं?
फील्ड में कांग्रेस पार्टी के साथ चलते चलते हम लोग का जो एक रोल है, हमारा किरदार है, वो समाज सेवी के रूप में है।
हम्म।
और विगत कई वर्षों से लगातार मैं और मेरा परिवार लोगों के साथ जुड़ा हुआ है।
निर्वाचित भी हम लोग लगातार होते आए हैं। वर्तमान में मेरी धर्मपत्नी बिलासपुर ज़िले के बहुत बड़े जिला पंचायत क्षेत्र, जिसमें बेलतरा विधानसभा के चवालीस गांव आते हैं, वहां के निर्वाचित जिला पंचायत सदस्य है, जिला योजना समिति के निर्वाचित मेंबर है।
हम्म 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 हम्म।
मेरी बहू, जहां हम बैठे हैं, ये वार्ड क्रमांक अड़सठ जो नगर निगम का क्षेत्र है, वहाँ के निर्वाचित पार्षद है। और इसके पहले भी मेरे घर से चालीस सालों से मेरे दादा सरपंच थे, मेरे पिताजी उप सरपंच थे, मेरे पिताजी सरपंच थे।
शायद आप भी सरपंच थे।
मैं जनपद सदस्य था, जनपद सभापति था, मेरी पत्नी सरपंच थी, मेरी पत्नी जनपद सदस्य थी, बहू जिला सदस्य थी, पत्नी फिर जनपद सदस्य जनपद सभापति बनी। तो सारा चुनाव हम लोगों ने जीता है और कभी कोई चुनाव नहीं हारा है। उसका कारण ये है, जहाँ से कांग्रेस पार्टी हारती भी है, जहाँ सवर्ण मतदाता है, पढ़े लिखे शिक्षित मतदाता हैं और आरएसएस से लोग प्रभावित हैं, हिंदूवादी लोग हैं, वहाँ भी हम लोग जीत के आते हैं। उसका एकमात्र कारण ये है कि लोगों से व्यक्तिगत जुड़ाव और हमेशा जो जिसका मेरे पास फ़ोन आ गया और जो मेरे घर तक आ गया, तो जो मेरी क्षमता है, वक़्त है, मेरी ताकत है, औकात है, मैं उस व्यक्ति के जायज़ कामों के लिए, उस संगठन, उस गांव के लिए जूझता हूँ।
हम्म हम्म। सामाजिक गतिविधियों पर भी आपका बड़ा प्रभाव देखने को मिलता है। तो यद्यपि आप कम्युनल वाले आदमी नहीं हैं, ये देखी हुई बात है, और हमने लोग, लोगों से मुंह से सुन रखा है कि बेलतरा की आस Trilok Shriwas. तो भाई ये बेलतरा की आस Trilok Shriwas को यदि टिकट मिलती है तो मैं जानना चाहता हूं कि बेलतरा की समस्याएं क्या है,
देखिए, बेलतरा में आज भी, अभी वर्तमान में हमारी भूपेश बघेल सरकार ने बेलतरा के लिए बहुत सारी चीज़ों का घोषणा किया है। मेरा ही मांग था, जब राजस्व मंत्री प्रभारी मंत्री बनकर पहली बार बेलतरा आए थे, हम लोगों ने तहसील का मांग किया था। राजस्व मंत्री जी ने बेलतरा में ही हजारों लोगों के बीच में स्टेज से घोषणा की थी कि चुनाव के पहले बन जाएगा। बाद में हम सब लोगों ने मुख्यमंत्री के समक्ष मांग रखा, तो आज बेलतरा तहसील है। अभी माननीय मुख्यमंत्री जी ने बेलतरा में हम लोगों की मांग पर महाविद्यालय की घोषणा किया है और दर्जनों मांग स्वीकृत किए हैं, परंतु बेलतरा में अभी भी जो विकास कार्य होने चाहिए पर्याप्त मात्रा में,
वो किस प्रकार का है, हम ये जानना चाहते हैं। आप तो सक्रिय हैं इसलिए बता लेंगे।
अभी जी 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 अभी भी पेयजल की जो समस्या है, गांव-गांव में पेयजल की समस्या, विद्युत आपूर्ति की समस्या, स्वास्थ्य समस्या बहुत महत्वपूर्ण है। अपोलो हॉस्पिटल हमारे बेलतरा विधानसभा के अंतर्गत आता है, परंतु बेलतरा के जो ग्रामीण इलाका है वहाँ स्वास्थ्य संबंधी बहुत समस्या है।
हम्म हम्म।
बेलतरा क्षेत्र के अंदर अंदर गांव में अभी भी आवागमन की समस्या है, लोगों के रोजगार एक बहुत बड़ी समस्या है।
हम्म हम्म।
पर्यावरण प्रदूषण पंद्रह साल के भाजपा सरकार में सर्वाधिक पावर प्लांट कोलवासी बेलतरा में लगे हैं, तो पर्यावरण प्रदूषण हो रहा है, लोगों के लिए चारागाह नहीं है, ऐसी बहुत सारी समस्याएं हैं।
हम्म हम्म। जब भी पर्यावरण प्रदूषण की बात कर रहे हैं, जबकि कोई इंडस्ट्री खुलती है, बहुत विरोध होता है।
फिर भी खुल जाती है। तो जब ये समस्या है तो उसको आप बड़े नेता हैं, आपको प्रॉपर रखना चाहिए वहाँ पर।
रखते हैं, विरोध करते हैं, आंदोलन करते हैं और ऐसे ही आंदोलन कर करके बड़े लोगों से दुश्मनी भी मोल लेते हैं। परंतु
और पॉपुलर भी होते हैं।
अब पॉपुलरिटी तो जुड़ी हुई है, जूझना, संघर्ष करना, विवादित होना और उसके बाद आरोप लगना और बाद में उन आरोपों का जांच में झूठा पाना और जीतना, ये तो मेरी नीति है। मैं जिस दिन से होश संभाला हूँ, तीस साल हो गया संघर्ष कर रहा हूँ, रोज मेहनत करता हूँ।
25 साल से आपको टिकट नहीं मिला, बहुत बड़े दावेदार के रूप में हमेशा उभरते हैं आप, क्यों नहीं मिला?
तीन चार कारण हैं। पहला तो कारण एक ये है कि मेरी दावेदारी मेरे नेता जिस पटल पर रखना चाहिए मजबूती से, वो नहीं रख पाते हैं। दूसरी बात ये है कि थोड़ा सा सामाजिक जातिगत जो समीकरण गड़बड़ाता है वो है। और तीसरी बात ये कि है जो मैं खुल के बोलता हूँ, मुझे नहीं बोलनी चाहिए। बहुत सारे लोग जब चुनाव आता है तो मेरी टिकट कटवाने के लिए लग जाते हैं।
इतना पावरफुल कि Trilok Shriwas की टिकट काट दे,
नहीं, वो पावरफुल नहीं है। उनको ये डर है कि Trilok Shriwas की जितने से हमको ये समस्याएं हो सकती है।
क्योंकि Trilok Shriwas हर पंचवर्षीय में कोई ना कोई जनप्रतिनिधित्व अपने घर से भेजते हैं,
हमेशा दो या तीन।
तो फिर भी टिकट आपकी कैसे कट सकती है?
भैया टिकट की तो बात ये है ना, एक तो बात ये है कि राजनीति में मेहनत के साथ साथ पुरुषार्थ होने के साथ साथ पुरुषार्थ भाग्य भी बहुत प्रबल है।
<laughs> अच्छा, यानी आध्यात्मिक आदमी है आप।
हाँ एकदम। तो हो सकता है कि अभी राजयोग जो है वो सत्ता का नहीं आया होगा, अब आ गया है।
हाँ, हाँ। हम्म,
दूसरी बात ये है कि जब सीईसी की बैठक होती है केंद्रीय चुनाव समिति की, तो उस समय कौन सा समीकरण पार्टी कौन से मापदंड तय करती है।
हम्म, हम्म।
और कई बार ऐसा होता है कि मेरा गधा सामने वाले घोड़े से ज़्यादा बलवान है, तो वो उस राजनीति के भी हम शिकार हो जाते हैं।
अच्छा, तो इस बार ऐसा कॉन्फिडेंस है कि इस बार राजनीति के शिकार नहीं होंगे,
निश्चित निश्चित Beltara विधानसभा
यानी आध्यात्मिक सितारे सही बैठे हैं क्या?
वो सितारे भी सही बैठे हैं, राजयोग भी चल रहा है और Beltara विधानसभा मूलतः सीपत विधानसभा का साठ फीसदी क्षेत्र है।
अच्छा।
बीस फीसदी क्षेत्र बिलासपुर विधानसभा का उसमें जुड़ा है, दस फीसदी तखतपुर, दस फीसदी कोटा। तो सीपत Beltara से उन्नीस सौ अंठानवे के बाद कभी कांग्रेस जीती नहीं है।
हम्म, हम्म,
उसका मूल कारण ये है कि कांग्रेस ने जीतने वाले उम्मीदवार को टिकट ही नहीं दिया।
हम्म, हम्म।
पिछले चुनाव में हमारे मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी, हमारे उप मुख्यमंत्री टी एस बाबा, टी एस श्रीदेव महाराज जी, हमारे चुनाव अभियान समिति के अध्यक्ष चरणदास जी महंत ताम्रध्वज साहू और सारे नेताओं ने मिलकर इतना शानदार एक वातावरण क्रिएट किया था पूरे छत्तीसगढ़ में कि अड़सठ सीट हम जीत कर आए।
हम्म।
ये पंद्रह साल के भाजपा का कुशासन और और बहत्तर है आज हम।
और बहत्तर बना दिए। हम्म।
और ये पंद्रह साल भाजपा कुशासन था और कांग्रेस में भूपेश बघेल, टीएस बाबा और चारों नेता पूरे कार्यकर्ताओं का अथक मेहनत था कि कांग्रेस की टिकट लॉटरी थी, जिसको टिकट मिला वो जीता है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
उस लहर में हम हार रहे हैं। कारण यही है, जिताऊ उम्मीदवार को टिकट मिलता नहीं है, जिसको चार गांव के लोग ना जाने।
सपोज आपको टिकट मिल गई और आप खुद दावा कर रहे हैं क्योंकि आप तो आध्यात्मिक क्षेत्र से जुड़े हैं और बिल्कुल सितारे आपके अनुसार ठीक ठाक राजयोग चल रहा है, टिकट मिल गई तो जनता को कैसे संतुष्ट करेंगे आप?
जी। देखिए, जनता तो मेरे साथ है। यदि जनता मेरे साथ नहीं रहती तो मैं लगातार तीस वर्षों तक सब चुनाव नहीं जीतता, मैं और मेरा परिवार।
हाँ, हर पंचवर्षीय में
हर पंचवर्षीय और दोनों चुनाव आप देखिए, नगर में जो नगरीय निकाय है वहाँ मेरे घर से आज भी पार्षद है वर्तमान में, ग्रामीण क्षेत्र में जिला पंचायत सदस्य भी है।
हाँ। हम्म हम्म।
जनता तो मेरे साथ है। कुछ दावेदार जो दूरी बनाए हैं वो अपनी दावेदारी के कारण, तो कांग्रेस में जैसे ही टिकट वितरण होगा वो मेरे साथ हो जाएंगे। जनता मेरे कार्य को जानती है, मेरे व्यवहार को जानती है। कोई बहुत बड़े पद में नहीं रहते हुए भी Beltara का ऐसा कोई ग्राम नहीं है जहां मैं ये ना बोल सके कि Trilok Shriwas ने काम ना कराया है। व्यक्तिगत भी कार्य, सामाजिक भी कार्य, जनहित के भी कार्य, विकास के भी कार्य। मैं विद्युत संबंधी, जल संबंधी, रोड नाली, पानी, बिजली, सड़क, ये कार्य तो Beltara में विधायक से ज़्यादा करवाया हूँ
क्या बात है।
और कराते आ रहा हूँ। आप डिबेट करा लीजिए विधायक का, पूर्व विधायक का करा लीजिए, बिना पद में रहते हुए।
श्रीवास जी, ये जानना बहुत ज़रूरी है, बहुत ही ज़रूरी है कि जनता आपको क्या इसी कार्य के आधार पर जिताएगी अथवा सरकार के कामकाज के आधार पर जिताएगी?
दोनों हैं। एक तो माननीय भूपेश बघेल की सरकार और मोहन मरकाम जी के नेतृत्व में कांग्रेस संगठन पूरे छत्तीसगढ़ में बहुत अच्छा काम कर रही है। मैं जब भी बिहार गया था,
मोहन मोहन मरकाम जी का नाम लेना या सीएम का नाम लेना जरूरी है कि, कि सरकार या संगठन, क्योंकि दोनों का सामंजस्य बना के चलना है।
कारण नहीं नहीं ऐसा नहीं, सामंजस्य है।
हाँ,
संगठन और सरकार दोनों जब समन्वय हो जाता है, सोने पे सुहागा हो जाता है।
क्या बात है। तो हाँ।
और सत्ता, सत्ता के साथ संगठन समन्वय चल रहा है। और एक चीज़ आप ये देखिए, मैं बिहार गया था, उत्तर प्रदेश गया था, अभी हिमाचल गया था प्रचार में, तो छत्तीसगढ़ की सरकार ने जिन योजनाओं को क्रियान्वयन किया है वो छत्तीसगढ़ मॉडल वहाँ चुनाव में मुद्दे थे।
हम्म हम्म।
हमारी पार्टी कहती थी,
आप लोग मुद्दा बनाए कि विपक्ष ने मुद्दा बनाया?
हमने भी बनाया, विपक्ष ने भी बनाया।
यानी आपके आइटम को चोरी कर लिया उन्होंने।
हमारे गोधन न्याय योजना में पहली बार आरएसएस राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ किसी कांग्रेसी मुख्यमंत्री को धन्यवाद देने गई थी कि आपने गौमूत्र और गोबर खरीदी किया है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
ये योजनाएँ हैं। कभी आरएसएस किसी कांग्रेसी का अभिनंदन नहीं करती। भूपेश बघेल है, राम पथ गमन।
यानी Trilok Shriwas सरकार के कामकाज के दम पर जीतेंगे कि Trilok Shriwas अपने कामकाज के दम पर जीतेंगे? टिकट मिल रही है तो।
साठ फ़ीसदी सरकार, चालीस फ़ीसदी Trilok Shriwas और उसके समर्थक। साठ फ़ीसदी पार्टी और सरकार।
अब सवाल ये उठता है कि पाँच साल में क्या सरकार ने इतना काम करवा दिया, पंद्रह साल के कामकाज को भूल गए आप?
<laughs> बात यह है ना, कुछ कामकाज तो पीछे सरकार ने भी अच्छे किए थे, परंतु ग्रामीण अर्थव्यवस्था, ग्रामीण संसाधन को मज़बूत करने का काम जो भूपेश बघेल की सरकार ने किया है, वो किसी सरकार ने नहीं किया है।
अच्छा हाँ हाँ।
तीन न्याय योजना,
हम्म हम्म
भूमिहीन न्याय योजना जिनके पास भूमि नहीं है उनको प्रतिवर्ष सात हज़ार, राजीव गांधी न्याय योजना, कृषि न्याय योजना जिसमें सबके जेब में पैसा पहुँच रहा है।
हम्म। सबके जेब में पैसा पहुँच रहा है।
धान का समर्थन मूल्य छब्बीस सौ चालीस से अट्ठाईस सौ रुपया पहले
और Trilok Shriwas भी पैसा उसमें डाल रहे हैं जेब में।
सब डाले जो सरकार के अंग है, सत्ता के अंग है। कांग्रेस के एक कार्यकर्ता और डलवा भी रहे हैं बेरोजगारी भत्ता, गोधन न्याय योजना। 1850 रुपया धान का था समर्थन मूल्य एमएसपी, पूरे हिंदुस्तान में, पूरे विश्व में सर्वाधिक एमएसपी हमारे छत्तीसगढ़ में है अट्ठाईस सौ रुपया। बोनस अलग दे रहे हैं, बिजली भी 400 यूनिट तक हाफ है, किसानों का कर्जा माफ है। तो ये इतनी सारी योजनाएँ तो और कहाँ चल रही हैं, आप बता दीजिए।
आपको क्या लगता है कि जनता आपको जिता के भेजेगी? श्योर श्योर, यानी मन की भड़ास उड़ास सब बताइए।
जनता जी,
आपको
जनता का तो मैं लाडला हूँ, जनता मुझे अपना बेटा समझती है, भाई समझती है, दोस्त समझती है और लोग बहुत सारी जगह मुझे अपना आदर्श मानते हैं। जनता तो मुझे सर आंखों पर बैठा कर रखी है। 25 साल से अभी आप देखें मेरे घर में पचास सौ लोगों से मिला हूँ, मेरे को तो एहसास ही नहीं होता, 20 सालों से मैं विधायक नहीं हूँ, विधायक नहीं, मुझे एहसास ही नहीं होता, जनता ने ये एहसास ही नहीं होने दिया।
हाँ मैंने देखा अभी सब बैठे हुए थे। बेताज बादशाह बेताज विधायक हैं आप।
ये नहीं बोल सकते अपन, बेताज विधायक है, नाम के विधायक नहीं बोल सकते। ये है जन नेता मैं हूँ। मेरे हिसाब से नेतागिरी दो प्रकार से होती है, एक राजनेता, एक जन नेता।
क्या? हाँ हाँ।
मैं जन नेता था, हूँ और लाइफ टाइम जन नेता रहूंगा। लीडर बॉर्न से होता है, बॉर्न लीडर, उसके लिए जरूरी नहीं कि पद रहे, प्रतिष्ठा रहे।
चल टिकट आपको मिलती है और संगठन आप पर विश्वास जाहिर करता है।
तो निश्चित रूप से बेलतरा आपके हाथ में आ, आपके अनुसार आ रही है। बेलतरा विधानसभा सीट आपकी है। विधायक बनते ही आपकी यानी प्रोबेबिलिटी बनती है, चुनाव मैदान में उतरेंगे, कोई एक जीतेगा कोई एक हारेगा। Trilok Shriwas को लगता है कि यहाँ का लाडला हूँ और विधायक जरूर बनूंगा। सवाल उठता है कि बेलतरा के लिए उसके बाद प्राथमिकता क्या रहेगी आपकी?
प्राथमिकताएं बेलतरा के लिए ये है कि बेलतरा जिस नाम से विधानसभा है, बेलतरा मुख्यालय में एक बहुत अच्छा शानदार स्कूल हो जाए। हमने आत्मन की घोषणा तो करवा लिया है, एक मॉडल विद्यालय हो जाए, कॉलेज की घोषणा हो गई है, एक हॉस्पिटल बन जाए पचास बिस्तरों का, थाना वहाँ है नहीं, पुलिस थाना हो जाए, और दो तीन जगह जैसे हम लोग की इच्छा है कि सेलर में थाना हो जाए, बीच सेंटर पड़ता है वहाँ थाना हो जाए, और स्वास्थ्य का छोटा सा प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र सेलर में हो जाए।
हम्म हम्म क्या बात,
कोनी में तो खैर प्रदेश का सबसे बड़ा हॉस्पिटल बन रहा है, multi super speciality.
multi super speciality.
Mangla है, मोपका है, यहाँ सिटी डिस्पेंसरी हो जाए। हमारे जो वन ग्राम है, उन वन ग्रामों में कई गांवों में हायर सेकेंडरी स्कूल नहीं है।
हम्म हम्म
आज भी बांका में मैंने ही गृह मंत्री जी जो हमारे हैं और पूर्व पीडब्ल्यूडी मंत्री से पुल सेंक्शन करवाया था, एक बड़ी पुलिया बन जाए।
हम्म हम्म हम्म
और मेरी इच्छा ये है कि ग्रामीण के हमारे जो लोग हैं, युवा बेरोजगार हैं, उनके लिए रोजगार के साधन जो कृषि पर आधारित है, कृषि कोई दो चार ऐसे बड़े प्रोजेक्ट यहाँ हम लोग ले आए जिससे पर्यावरण प्रदूषण भी मत हो और स्थानीय बेरोजगारों को हजारों लोगों को रोजगार मिल जाए।
हम्म हम्म।
ये शिक्षा है।
Trilok Shriwas आध्यात्मिक व्यक्ति हैं, उन्हें सितारों की अच्छी पहचान है। 25 साल से बेशक टिकट नहीं मिल रहा है, लेकिन उनका इस बार कहना है राजयोग कुंडली में लिखी है। उनके पास विजन है, किसानों के लिए चिंतन है, युवाओं के लिए मादा रखते हैं और यही कारण है कि उन्हें लोग बेलतरा की आस Trilok Shriwas कहते हैं। इन तमाम उम्मीदों के साथ Trilok Shriwas को पूरा भरोसा है कि संगठन को इस बार हर हालत में टिकट देना ही पड़ेगा और अपने विजन को विधायक बनते ही मैदान में उतार देंगे। आज्ञा दीजिए, नमस्कार।